Hi friends, welcome back to my channel Swati science classes. This is Swati here. आज मैं आपको एक नया क्लास यानी कि क्लास सेवन स्टार्ट कर रही हूँ आज से। क्लास सिक्स अभी ख़त्म हुआ है, अब न्यू न्यू क्लास यानी कि क्लास सेवन स्टार्ट कर रही हूँ EVS का। तो चलिए फ्रेंड्स, इसका फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट चैप्टर का नाम है Nutrition In Plants. चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए फ्रेंड्स, वहाँ पे मैं आपको डेली अपडेट्स मेरे मिलते रहेंगे। मेरे जो इंस्टाग्राम की आईडी है वो भी swati science classes के ही नाम से है। और हाँ, एक और बात, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। सो फ्रेंड्स, अब स्टार्ट करते हैं chapter number one, Nutrition In Plants, यानी कि पादपों में पोषण। In class six you learn that food is essential for all living organisms. Class six में आपने पढ़ा था कि जो फूड होते हैं वो बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स के के लिए इसेंशियल होते हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, महत्वपूर्ण होते हैं। You also learn that carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals are components of food. आपने ये भी पढ़ा था कि जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, फैट्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं और प्रोटीन्स होते हैं, ये सारे फूड के कंपोनेंट होते हैं, यानी कि घटक होते हैं। These components of food are necessary for our body and are called nutrients. ये सारे जो हैं कंपोनेंट्स यानी कि घटक, जो हम फूड जो फूड के घटक हैं, ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी होते हैं, आवश्यक होते हैं। इन्हीं को न्यूट्रिएंट्स कहते हैं, यानी कि पोषक कहते हैं। All living organisms require food. सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स यानी कि सजीवों को फूड की आवश्यकता होती है, भोजन की आवश्यकता होती है, रिक्वायरमेंट होती है, ज़रूरत होती है। Plants can make their food themselves but animals including humans can not. जो प्लांट्स होते हैं यानी कि जो पादप होते हैं वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, लेकिन एनिमल्स और उनके साथ साथ ह्यूमंस यानी कि हम मनुष्य, हम अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं। They get get it from plants और एनिमल्स दैट ईट प्लांट्स। हम अपना भोजन जो है वो प्लांट्स और एनिमल्स से प्राप्त करते हैं जो कि एनिमल प्लांट्स को ईट करते हैं। Thus humans and animals are directly और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन प्लांट्स। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो ह्यूमंस होते हैं और जो प्लांट्स होते हैं, सॉरी एनिमल्स होते हैं, ये डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली किसी दोनों तरीके से डिपेंड होते हैं। किस पे? प्लांट्स पे। 1.1 Mode of nutrition in plants, पादपों पे में पोषक विधि। Plants are the only organisms that can prepare food for themselves by using water, carbon dioxide and minerals. Plant एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि अपना भोजन स्वयं बनाता है वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड मिनरल्स की उपस्थिति में, इनको यूज करके। The raw materials are present in their surroundings. और जो इनके, जो इनके आसपास की कच्ची सामग्री होती है वो उसके, उस, उसी से ये बना, बनाते हैं।
The nutrients enable living organisms to build their bodies, to grow, to repair damaged parts of their bodies and provide the energy to carry out life processes. जो न्यूट्रिएंट्स होता है यानी कि जो पोषक होता है वो हम सारे सजीवों को इनेबल करता है। किसके लिए इनेबल करता है? उनकी बॉडीज को बिल्ड करने के लिए, बॉडी बनाने के लिए, ग्रो करने के लिए, बॉडी ग्रोथ हो उनकी बॉडी बढ़ने के लिए, repair damaged part of their body, जैसे कि अगर हमें कभी चोट वगैरह लग जाए तो हमारे शरीर उसको हील कर सके, रिपेयर कर सके, उसके लिए होता है पोषक। एंड प्रोवाइड द एनर्जी, और उनको एनर्जी देता है, न्यूट्रिएंट्स होता है उससे एनर्जी मिलती है ताकि वो अपनी डे टू डे लाइफ को, अपनी एनर्जी, सारे जो लाइफ के प्रोसेस होते हैं, उनकी जो दिनचर्या होती है उसको सफल करने में न्यूट्रिएंट्स जो है शरीर को इनेबल करता है। Nutrients is the mode of taking food by an organisms and its utilization by the body. Nutri nutrition जो होता है वो एक ऐसा मोड है जो कि शरीर को, ऑर्गेनिजम्स को खाने के द्वारा मिलता है और इसका जो यूटिलाइजेशन होता है, इसका जो इस्तेमाल होता है वो बॉडी के द्वारा होता है। The mode of nutrition in which organisms make food themselves for from simple substance is called autotrophic. ऐसे मोड जिसमें जो न्यूट्रिशन होता है वो ऑर्गेनिजम्स के द्वारा भोजन में अपने खुद से बनाए जाते हैं, ऐसे सब्सटेंसेस को कहते हैं ऑटोट्रॉफ। ऑटो मतलब सेल्फ, ट्रॉफ्स मतलब नरिशमेंट, सेल्फ मतलब खुद से बनाए गए, और ऑटोट्रॉफ को हिंदी में स्वपोषी भी कहते हैं। Animals therefore plants are called autotrophs, इसलिए प्लांट्स को ऑटोट्रॉफ कहेंगे क्योंकि वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। Animals and most other organisms take in readymade food prepared by the plants. कुछ जा, जानवर और कुछ और सजीव जो, सजीव जो होते हैं वो रेडीमेड फूड जो कि प्लांट्स के द्वारा प्रिपेयर्ड होता है उनको ले लेते हैं, उनको अपना अपना इस्तेमाल करते हैं। दे आर कॉल्ड हेट्रोट्रॉफ्स, इनको हेट्रोट्रॉफ्स कहते हैं। हेट्रोज मतलब होता है अदर्स, दूसरों पर निर्भर होना या दूसरों के द्वारा बनाई गई चीज़ों को ग्रहण करने को ऑटो हेट्रोट्रॉफ्स कहते हैं, और हेट्रोट्रॉफ्स को हिंदी में विषम पोषी कहते हैं। Now we may ask where the food factories of plants are located. अब हम ये पूछ सकते हैं कि जो फूड फैक्ट्रीज होती है प्लांट्स की वो कहाँ पे लोकेटेड होती है। Whether food is made in all parts of a plant और ओनली इन सर्टेन पार्ट्स। क्या जो फूड है जो प्रिपेयर होता है, प्लांट बनाता है अपना फूड, वो अपने सारे पार्ट्स में बनाता है या फिर एक कोई ऐसा सर्टेन पार्ट है जिसमें वो अपना फूड बनाता है। How do plants obtain the raw materials from the surroundings. अपने आसपास से कच्ची सामग्री प्लांट्स कैसे ऑब्टेन करता है। How do they transport them to the food factories of the plants, और वो अपने फूड फैक्ट्रीज को ट्रांसपोर्ट कैसे करता है। 1.2 Photosynthesis, food making process in plants, प्रकाश संश्लेषण। फोटोसिंथेसिस का मतलब होता है प्रकाश संश्लेषण और food making process in plants का मतलब पादपों में खाद्य संश्लेषण का जो प्रक्रम होता है, process. Leaves are the food factories of plant. जो प्लांट्स होते हैं उनके जो लीव्स होते हैं वो फूड फैक्ट्रीज होते हैं। The synthesis of food in plants occurs in leaves, और जो फूड बनने का प्रोसेस होता है वो लीव्स में ही होता है। Therefore all the raw materials must reach there, इसलिए सारी जो कच्ची सामग्री होती है वो वहाँ पे ही पहुँचती है। कहाँ पे? पत्ती में। Water and minerals present in the soil are absorb by the roots and transport to the leaves. Water और जो, और वाटर और जो मिनरल्स होते हैं वो सॉइल में प्रेजेंट होते हैं जो कि एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं रूट्स के द्वारा और उसको ट्रांसपोर्ट यानी कि भेज दिया जाता है कहाँ? लीव्स में भेज दिया जाता है। इसके आगे बताने से पहले मैं ये आपको बता दूं, सेल्स यानी कि कोशिकाएं ये कैसी होती हैं, क्या होती हैं, इसके बारे में जान लीजिए। You have seen that buildings are made of bricks. आपने देखा होगा कि जो बिल्डिंग्स बनती हैं यानी कि जो इमारतें बनती हैं वो ईंट की बनती हैं। Similarly the bodies of living organisms are made of tiny units called cells. इसी तरह से हमारी जो बॉडीज होती है वो भी छोटे-छोटे यूनिट्स से मिलकर के बनी होती है जिसको कि सेल कहते हैं। Cells can be seen only under the microscope. Cells इतने छोटे होते हैं कि ये आप ऐसे अपने आंख से नहीं देख सकते, इसको सिर्फ माइक्रोस्कोप में ही आप देख सकते हैं। Some organisms are made of only one cell. कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो सिर्फ एक सेल के बने होते हैं। The cell is enclosed by the thin outer boundary called the cell membrane. जो सेल है उसके बाहर जो घेरा है उसका, वो बाउंड्री जो है आउटर वाली, वो किसकी बनी होती है, जो बाउंड्री होती है उसको क्या कहते हैं, सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। Most cells have a distinct centrally located spherical structure called the nucleus. इनका, इनके अंदर एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है जो सेंटर में बीच में होता है, उसको क्या कहते हैं, न्यूक्लियस कहते हैं। और the nucleus is surrounded by a jelly like substances called cytoplasm. और जो न्यूक्लियस होता है वो एक जेली के तरह एक सब्सटेंस प्रेजेंट होता है उनके चारों तरफ, जिसको कि साइटोप्लाज्म कहते हैं। दे, ये फिगर आप देख लीजिए, ये रहा सेल न्यूक्लियस जो कि सर, बीच में है, बीच में है, स्फेरिकल स्ट्रक्चर है इसका, और ये साइटोप्लाज्म है, जेली लाइक स्ट्रक्चर इसके पूरे चारों तरफ, और ये सेल मेम्ब्रेन है जो कि सेल को कवर की हुई है, जिस आउटर बाउंड्री जो है सेल की, इसको सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। Carbon dioxide from air is taken in through the tiny pores present on the surface of the leaves. जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो हवा द्वारा लिया जाता है, और वो कौन लेता है, टाइनी पोर्स होते हैं, छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जो कि लीव्स के ऊपर सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं, उनके द्वारा। These pores are surrounded by guard cells, और ये जो पोर्स होते हैं ये गार्ड सेल से सराउंडेड होते हैं, घिरे हुए होते हैं। Such pores are called stomata. In pores को स्टोमेटा कहते हैं और स्टोमेटा को हिंदी में रंध्र कहते हैं।
Water and minerals are transported to the leaves by the vessels which run like pipe throughout the root, the stem, the branches and the leaves. जो वाटर और मिनरल होती है वो ट्रांसपोर्ट होते हैं रूट्स के द्वारा उसको एब्जॉर्ब किया जाता है और उसके बाद उसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है लीव्स में एक वेसल्स के थ्रू, जो कि पाइप के तरह से एक संरचना होती है जिसमें रूट्स के द्वारा, रूट्स से होते हुए स्टेम, ब्रांचेस और लीव्स तक इनको पहुँचाया जाता है वाटर को और मिनरल्स को। जैसे हमारे शरीर में नसें होती हैं, पाइप्स की जैसी होती है ना नसें, जिसमें से ब्लड जो है सर्कुलेट होता है, ठीक उसी तरह से इनमें प्लांट्स में वेसल्स होती हैं, इनको ये इसका काम करती हैं ट्रांसपोर्ट करने का वाटर और मिनरल्स को। They form a continuous path और passage for the nutrients to reach the leaf. ये एक कंटिन्यूअस पाथ होता है जिसके थ्रू सारे न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो लीफ तक पहुँचते हैं। You will learn about transport of materials in plants, in plants in chapter 11। Chapter number 11 में, इसी क्लास के चैप्टर नंबर 11 में आप पढ़ेंगे transport of material in plants, उसके बारे में। The leaves have a green pigment called chlorophyll. जो लीव्स होते हैं वो ग्रीन पिगमेंटेड होते हैं, यानी कि ग्रीन कलर के होते हैं। वो क्यों होते हैं? क्योंकि उनके में क्लोरोफिल होता है। क्लोरोफिल की वजह से ही लीव्स जो होते हैं वो ग्रीन कलर के होते हैं। It helps leaves to capture the energy of sunlight. और जो ये क्लोरोफिल है ये एनर्जी को कैप्चर, सनलाइट की एनर्जी को कैप्चर करने में हेल्प करता है। This energy use to synthesis prepare food from carbon dioxide and water. ये जो एनर्जी होता है ये सिंथेसिस यानी कि प्रिपरेशन में काम आता है फूड बनाने के कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के द्वारा। Since the synthesis of food occurs in the presence of sunlight, it is called photosynthesis. यही जो सिंथेसिस होता है यानी कि जो फूड बनाने का जो प्रोसेस होता है वो प्रेजेंस होता है सनलाइट की उपस्थिति में ही प्रेजेंस होता है, मतलब सनलाइट की को यूज़ करके ही ये प्रोसेस होता है सारा फूड बनाने का। इस पूरे प्रोसेस को कहते हैं फोटोसिंथेसिस। फोटो का मतलब होता है लाइट और सिंथेसिस का मतलब होता है टू कंबाइन। लाइट के साथ इन सारे लोग चीज़ों को जोड़ करके इन सारे प्रोसेसेस को जो प्रोसेस होता है बनता है उसी को कहते हैं photosynthesis. So we find that chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water are necessary to carry out the process of photosynthesis. इसलिए हमें अब पता चल गया कि chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water ये सारे प्रोसेस, ये सारी चीज़ें हैं जो नेसेसरी हैं फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को करने में। It is a unique process on the earth. ये बहुत ही अद्भुत प्रक्रिया है हमारे पृथ्वी पर। The solar energy is captured by the leaves and stored in the plant in the form of food. जो सन, सूरज की रोशनी होती है उनको कैप्चर करते हैं, लीव्स के द्वारा कैप्चर हो करा जाता है उसको और उसको स्टोर कर लेते हैं प्लांट में, किस फॉर्म में? फूड के फॉर्म में। Thus sun is the ultimate source of energy for all living organisms. इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो सूर्य है उसका वो एक अल्टीमेट सोर्स है सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए। Can you imagine the earth in the absence of photosynthesis? क्या आप अर्थ को यानी कि पृथ्वी को इमेजिन कर सकते हैं फोटोसिंथेसिस के एब्सेंस में, उसके बिना? In the absence of photosynthesis there would not be any plants. अगर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस नहीं होगा तो कोई भी प्लांट भी नहीं होगा पृथ्वी पर। The survival of almost all living organisms directly और indirectly depends upon the food made by the plants. और जो हम सारे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिजम्स यानी कि एनिमल्स और ह्यूमंस सब जो है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्लांट्स पे डिपेंड होते हैं, उनके द्वारा बनाए हुए फूड्स पे डिपेंड होते हैं। Besides oxygen which is essential for the survival of all living organism organisms is produced during photosynthesis. और जो ऑक्सीजन होता है वो हमारे यानी कि सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर हमें ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो हम जीवित नहीं रह पाएँगे। और जो ऑक्सीजन होता है वो क्यों प्रोड्यूस कहाँ से होता है? जब वो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है तब ऑक्सीजन प्रोड्यूस होता है। In the absence of photosynthesis life would be impossible on the earth. अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगा अर्थ पे, पृथ्वी पे, तो हमारा जीवन भी असंभव है पृथ्वी पर। During photosynthesis, chlorophyll containing cells of leaf, leaves in the presence of sunlight use carbon dioxide and water to synthesize carbohydrates. जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है, क्लोरोफिल कंटेन करते हैं जो लीव्स, उनके प्रेजेंस में क्या होता है, सनलाइट को एब्जॉर्ब किया जाता है और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ करके, वाटर का यूज़ करके प्रोसेस करते हैं, कार्बोहाइड्रेट बन, बनाते हैं, निकालते हैं। तो ये सारा मतलब इनको कार्बोहाइड्रेट का भी यूज़ करके करते हैं। और ये सारा जो प्रोसेस होता है ये एक एक क्वेश्चन को दर्शाता है, जैसे कि carbon dioxide, water, carbon dioxide, carbohydrate, water, oxygen, sunlight और क्लोरोफिल। ये देखिए, ये फिगर है, ये है स्टोमेटा, ये है लीव्स। पहले लीव्स के सरफेस पे क्या होता है, स्टोमेटा होता है। ये स्टोमेटा में ये जो ओपन पोर्स होते हैं इसको कहते हैं स्टोमेटल ओपनिंग, और ये जो इससे घिरे होते हैं ये होता है सेल गार्ड, गार्ड सेल्स। और ये क्लोरोफिल होते हैं, गार्ड सेल्स होते हैं, स्टोमेटा होते हैं। क्लोरोफिल के ही वजह से जो लीफ का कलर होता है वो ग्रीन होता है। During the process oxygen is released. जब फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है तो ऑक्सीजन रिलीज्ड होता है। The carbohydrates ultimately get converted into starch. और जो कार्बोहाइड्रेट्स होता है वो स्टार्च में कन्वर्ट हो जाता है। The presence of starch in leaves indicates the occurrence of photosynthesis. और जो स्टार्च लीव्स में प्रेजेंट होते हैं तो वो ये दर्शाते हैं कि ये फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के थ्रू हुआ है। The starch is also carbohydrate. और जो स्टार्च होता है वो भी कार्बोहाइड्रेट ही होता है।
Activity 1.1, take two potted plants of the same kind. एक तरीके का दो पॉटेड प्लांट आपको लेना है। Keep one in the dark और in a black box for 72 hours and the other in the sunlight. एक को आपको अंधेरे कमरे में रख देना या किसी काले बॉक्स में बंद करके और बहत्तर घंटे के लिए, और एक को सन की रोशनी में रख देना आपको। Perform iodine test with the leaves of both the plants as you did in class six. आपने जैसे क्लास सिक्स में आयोडीन टेस्ट किया था लीफ पे, उसी तरह आपको यहाँ पर भी करना है। रिकॉर्ड योर रिजल्ट्स, और जो भी रिजल्ट है उसको रिकॉर्ड कर लीजिए। Now leave the pot which was earlier kept in the dark in the sunlight for 3-4 days and perform the iodine test again on its leaf. अब आपको क्या करना है, जो पॉट को आपने अंधेरे कमरे में रखा था उसको तीन चार दिन के लिए सूरज की रोशनी में छोड़ देना है और उसके ऊपर फिर से आयोडीन टेस्ट आपको करना है। Record your observations in your notebook, और इसको फिर आपको नोटबुक में अपने ऑब्जर्वेशन को लिखना है। The leaves other than green also have chlorophyll. जो दूसरे लीव्स होते हैं ग्रीन के अलावा जो और लीव्स होते हैं और कलर के, उनमें भी क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। The large amount of red, brown and other pigments mask the green colour. जो दूसरे तरीका कलर के जो पत्तियां होती हैं ना, उसमें जो उपस्थित लाल भूरे अथवा जो लाल भूरे और जो कलर के क्लोरोफिल होते हैं, ग्रीन कलर को क्या करते हैं, वो ढक देते हैं। Photosynthesis takes place in these leaves also. इन सारे लीव्स में भी फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस होता है वो होता है। You often see slimy green patches in ponds और in other stagnant water bodies. आपने कुछ जी, जो कहीं कहीं कुछ दीवार, गीली दीवारों पे या जो ग्रीन पैचेस होते हैं रुके हुए पानी में, स्टैगनेंट वाटर या फिर पॉन्ड्स में रुक जाते हैं जो पानी, उसमें ग्रीन कलर के पैचेस पड़ जाते हैं। These are generally formed by the growth of organisms called algae. ये जो होते हैं ये कुछ जीवों में वृद्धि के कारण बनते हैं जिनको एल्गी कहते हैं। एल्गी को हिंदी में शैवाल कहते हैं। Can you guess why algae are green in colour? क्या आप ये सोच सकते हैं कि एल्गी जो होता है वो क्यों ग्रीन कलर का होता है? They contain chlorophyll which gives them the green colour. उनके अंदर भी क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है जिसके वजह से वो ग्रीन होते हैं कलर में। Algae can also prepare their own food by photosynthesis. Algae भी जो है वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के थ्रू। सो फ्रेंड्स, क्लास सेवेंथ का चैप्टर नंबर वन मैं यहाँ पे एंड कर रही हूँ। इसके आगे मैं आपको एक और पार्ट में एक्सप्लेन करूँगी। ये चैप्टर मैं दो पार्ट में एक्सप्लेन करूँगी। आज फर्स्ट पार्ट अपलोड करी, उसका जो नेक्स्ट पार्ट होगा वो सेकंड, और उसमें ये चैप्टर खत्म हो जाएगा जिसका टॉपिक होगा आगे का synthesis of plant food, then carbohydrates, other modes of nutrients in plants. So friends, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक, शेयर और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends.